Welcome welcome welcome. Special pizza sauce, आज की हमारी फेवरेट रेसिपी। ये वो pizza sauce है जो कि आप अक्सर पिज़्ज़ा खाते हुए उसके ऊपर देखते हैं। तो आज हम आपको बनानी सिखाएंगे कि pizza sauce कैसे बनती है। ये इसके मेन इंग्रेडिएंट्स हैं जो इस वक्त आप देख रहे हैं, जिनमें ये सारी चीज़ें शामिल हैं। हम बाद में इनकी क्वांटिटी भी आपको बताएंगे। ये मेरे पास मक्खन है जो कि प्योर, बिल्कुल प्योर है, और ये एक टेबल स्पून है। ये मेरे पास वाइट पेपर है जो कि हाफ टी स्पून से थोड़ा कम ही है वाइट पेपर जो कि। और ये मेरे पास है मैदा है जो कि एक चम्मच है, वो फुल नहीं है। और ये मेरे पास साल्ट है जो कि तकरीबन वन फोर्थ यानी कि टीस्पून के बराबर है। और ये एक दूध का गिलास है जो कि फुल है, भरा हुआ है। और ये फ्रेश मिल्क है बिल्कुल। अब हम एक पैन को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे, बल्कि लो फ्लेम पे ही रखना है ये सारे का सारा काम। तो इसको एहतियात से करना, लो पे रखें, मीडियम पे रखें, लेकिन ये जलने ना पाए। इसमें सबसे पहले हमने मक्खन डाला है, फिर इसके अंदर हमने मैदा डाल दिया है। हम इसको अच्छे तरीके से अब कुक करेंगे और मिक्स भी करेंगे अच्छे तरीके से। और इसको उस वक्त तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म ना हो जाए, क्योंकि मैदे के अंदर थोड़ा कच्चापन होता है। जब इसको ये भूनते हैं तो ये आहिस्ता आहिस्ता ही ख़त्म होता जाएगा। इसका अगर कलर भी थोड़ा बहुत भूनते हुए चेंज हो जाए, लेकिन इतना ना कि जल जाए, तो वो उसमें को, कोई हर्ज नहीं है। अब इसमें हमने दूध का एक गिलास डाला है। अब इसमें वाइट पेपर जो कि हमारे पास थी वो डाली है। अब नमक डाल दिया है साथ ही। इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम आहिस्ता आहिस्ता और भी इसके अंदर ऐड करेंगे, इसके अंदर फ्लेवर के लिए।
साल्ट भी डाल चुके हैं हम इसमें हम इसमें वाइट पेपर भी डाल चुके हैं। अब इसको हम थोड़ा थिक करेंगे और इसमें हमने अभी थोड़ी देर, अभी इसमें हमने जिंजर एंड गार्लिक वो पेस्ट डाला है, जो कि हाफ टी स्पून है। ये देखिए कितना थिक होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। आग बिल्कुल आपने आहिस्ता कर लेनी है, क्योंकि ये इसको जल्दी नहीं पकाना, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता पकाना है। अब हम इसमें तीन पिंचेस के करीब इसमें रेड चिल्ली जो कि पिसी हुई मिर्च है वो डालेंगे, लाल मिर्च। ये अब हमने सारी इसके अंदर तीन पिंचेस के करीब डाल दी है ये रेड चिल्ली। इसको फिर अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अब इसमें तीन चार पिंचेस के करीब हम शुगर यानी कि चीनी ऐड करेंगे। ये भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देगी। बस इतना ध्यान में रहे कि ये चीनी ज़्यादा ना होने पाए, जस्ट फ्लेवर के लिए ऐड की है। अब इसमें हमने ये थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा पिंक कलर डाला है इसके अंदर, इसकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए, ताकि ये पिज़्ज़े के ऊपर अच्छी लगे। आपने अक्सर देखा क्योंकि हल्की सी पिंक कलर की होती है ये सॉस। अब ये इसकी लास्ट शेप जो है वो ये इस तरह की होगी। ये देखिए, ये बाउल में डालते हुए कि ये ना बहुत ज़्यादा गहरी होगी ना बहुत ज़्यादा पतली होगी। और ये इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी है, आपको बहुत पसंद आएगा।
तस्वीरें भी दो चार खींच के दे।
जब भी आप पिज़्ज़ा बनाएं तो ये सॉस ऊपर उसके ज़रूर डालें, उससे पिज़्ज़े का फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगा, उसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो कैसी लगी व्यूअर्स आपको मेरी ये रेसिपी?
सही नहीं बन रही, इतनी बुरी बन रही है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और
बुरी बन रही है सही सही बन
नरमा पहले तू एक्सपर्ट होती थी।
कमेंट्स कीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट रेसिपीज़ आपके पास पहुंच जाएं।
हाँ मुझे भूल गया कहते हिल हिल के बहुत ही।
ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। तो व्यूअर्स, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए इसमें मिल्क पैक क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं ताकि इसका फ्लेवर और ज़्यादा अच्छा हो जाए। तब तक के लिए गुड बाय।